आईपीएल 2024 में बुधवार को राजस्थान रॉयल्स और रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु के बीच एलिमिनेटर मुकाबला खेला जा रहा है। इस मैच में आरसीबी की टीम ने पहले बल्लेबाजी की, हालाँकि विराट कोहली कुछ खास नहीं कर सके और 24 गेंद में तीन चौके और एक छक्के की मदद से 33 रन बनाकर आउट हुए। के दौरान 29 रन बनाते ही विराट ने एक खास मुकाम हासिल किया। वह आईपीएल में 8000 रन पूरे करने वाले दुनिया के पहले बल्लेबाज बन गए। आईपीएल में उनसे ज्यादा रन किसी ने नहीं बनाए हैं। उनके नाम फिलहाल आईपीएल में दो सौ बावन मैचों की 244 पारियों में अड़तीस दशमलव छह सात की औसत और एक सौ इकतीस दशमलव नौ सात के स्ट्राइक रेट से 8004 रन हैं। इनमें आठ शतक और पचपन अर्धशतक शामिल हैं। सबसे खास बात तो यह है कि उनके और दूसरे नंबर पर मौजूद शिखर धवन के बीच 1235 रन का अंतर है। हम आईपीएल में छह हज़ार सात सौ उनहत्तर रन हैं। अब तक विराट कोहली 15 पारियों में इकसठ दशमलव सात पाँच की औसत और एक सौ चौवन दशमलव छह नौ के स्ट्राइक रेट से 741 रन बना चुके हैं और पाँच अर्धशतक शामिल हैं। 2016 सीजन में विराट ने 16 मैचों में इक्यासी दशमलव शून्य आठ की औसत और एक सौ बावन दशमलव शून्य तीन के स्ट्राइक रेट से नौ सौ तिहत्तर रन बनाए थे। विराट आईपीएल में दो सीजन में 700 रन बनाने वाले पहले भारतीय और ओवरऑल दूसरे खिलाड़ी हैं। अलावा ऐसा क्रिस गेल ने किया है। आईपीएल 2012 में 15 मैचों में इकसठ दशमलव शून्य आठ की औसत और एक सौ साठ दशमलव सात चार के स्ट्राइक रेट से 733 रन और आईपीएल 2013 में 16 मैचों में उनसठ की औसत और एक सौ छप्पन उनतीस के स्ट्राइक रेट से 708 रन बनाए थे। इसके अलावा युजवेंद्र चहल ने भी एक रिकॉर्ड अपने नाम किया। चहल आईपीएल के सबसे सफल गेंदबाज हैं। उन अब तक इस लीग में 205 विकेट लिए हैं। वह इस लीग में 200 विकेट का आंकड़ा छूने वाले पहले गेंदबाज भी हैं। बेंगलुरु के खिलाफ एलिमिनेटर में उन्होंने विराट कोहली को पवेलियन भेजा। इस विकेट के साथ वह राजस्थान के सबसे सफल गेंदबाज भी बन गए। चहल ने राजस्थान के लिए अब तक छियासठ विकेट लिए हैं। में उन्होंने सिद्धार्थ त्रिवेदी को पीछे छोड़ा। त्रिवेदी ने राजस्थान के लिए आईपीएल में पैंसठ विकेट लिए थे।